गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। दोस्तों, हमारे यहाँ इस समय मौसम बहुत अच्छा है और कई सारे प्लांट्स हम ऐड कर सकते हैं ऐसे मौसम में। तो मैंने कुछ indoor plants की शॉपिंग की है और इसको मैं अपने गार्डन में ऐड करूँगी। तो आज उसकी वीडियो उसी के ऊपर है। Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, चैनल में अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन प्रेस कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ खूब सारा शेयर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर लिखिएगा कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, मैंने ये सब सारे प्लांट ख़रीदे हैं, जिनमें से ज़्यादातर इंडोर प्लांट है या कि फोलिएज वाले प्लांट हैं, एक दो ही फूलों वाले प्लांट हैं। दोस्तों, इन दिनों नर्सरी में कुछ कम रेट पे हमें ये सब प्लांट मिल रहे हैं, जो कि अगर हम फिर फरवरी मार्च में ख़रीदेंगे तो काफ़ी हाई प्राइस पे रहेगा। तो इसलिए मैंने शॉपिंग की है। ये देखिए, ये एक पाम भी लिया है मैंने, शायद एक सोना पाम इसका नाम है। ये ये एग्लोनिमा की वेराइटी, एग्लोनिमा ग्रीन एमरल्ड शायद है ये, मुझे सबके नाम भी पता नहीं। ये फाइकस है, इसकी मैं बोनसाई बनाऊंगी। और ये रबर प्लांट का देखिए वेरीगेटेड वाला प्लांट मुझे मिल गया। मैंने इसे बहुत खोजा तो अब जाके मिला है। ये देखिए एक सीजीएम है, ये बहुत ही खूबसूरत होता है। इसके फोलिएज देखिए कितना सुंदर है। तो ये सब प्लांट मैंने ख़रीदा है और ये सब मुझे जो बड़े-बड़े प्लांट हैं डेढ़ सौ के रेंज में मिले हैं। एक ये फिडली फिग है, ये मैंने ख़रीदा था लेकिन ठंड के समय मर गया, बहुत छोटा प्लांट था। तो इस बार कुछ हेल्दी प्लांट मैंने लिया है। अब देखती हूँ इस ये सरवाइव करता है कि नहीं ठंड के मौसम में। तो इस तरह से कुछ बड़े प्लांट लिए हैं, बड़े पत्तों वाले, जो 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 मुझे सुंदर लगे। और एक ये मैंने लिया, ये सावनी का पौधा है जो कि मिनिएचर वैरायटी है इसकी। ये मैंने एक नया चीज़ देखा। तो हम गार्डनर हमेशा जब नर्सरी जाते हैं तो कुछ नए पौधों की तलाश में ज़रूर रहते हैं। आंखें ढूंढते रहती हैं कि कुछ ऐसा नायाब हीरा मुझे मिल जाए कि मैं अपने गार्डन में उसे सजा सकूं। और ये अरेलिया मैंने पिछले साल भी लगाया था, जिसको मैं मेरा चीकू जो है नोच खाया और अंत में वो सूख के मर गया। तो इसको ये मुझे बहुत ही खूबसूरत लगता है, इतने छोटे-छोटे प्लांट और सारे वेरीगेटेड, पूरा बूशी बूशी हो जाता है। तो इसको आप अपने गार्डन में ऐड कीजिए, बहुत खूबसूरती ऐड करेगा। तो इन सारे प्लांटों की शॉपिंग की है।
वीडियो में अंत तक बने रहिएगा दोस्तों, मैं सबके प्राइस भी बताऊंगी और सबके नाम भी बताऊंगी। तो और वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर कमेंट करना कि कौन सा प्लांट आपको सबसे अच्छा लगा और आपके पास कौन-कौन से प्लांट हैं और कौन नहीं। ये देखिए सीजीएम का प्लांट है, ये मुझे बहुत ही अट्रैक्ट करता है इसके पत्तों के कारण और उसके, उसका प्राइस डेढ़ सौ है। और ये फाइकस का प्लांट है मेरा, इसको देखिए मैंने बोनसाई के लिए लिया है। एक ही टहनी ऊपर जा रही है तो ऐसा प्लांट बोनसाई के लिए अच्छा होता है, तो इसको मैंने लिया। मेरा, मेरे पास था ये फाइकस, ये इन गर्मियों में ये ख़त्म हो गया, तो इसको मैंने, ये बहुत ही हेल्दी प्लांट है, देखिए कितना ग्रीन है और कितने सारे की टहनियाँ हैं इसकी, काफ़ी बुशी प्लांट है। ये भी मुझे शायद दो सौ में मिला है इस तरह से। और ये एग्लोनिमा ग्रीन एमरल्ड है, ये वैरायटी मेरे पास नहीं थी। और ये देखिए कितना बड़ा प्लांट है, है और कितना हेल्दी है। सारे पत्ते मेरे पाउच में ही लगे हुए हैं, इसलिए मुझे कम रेट का मिल गया। अदरवाइज अगर गमले में होते तो महंगा मिलता। ये देखिए इसके पत्ते कितने खूबसूरत हैं। बड़े पत्तों वाला प्लांट घर के अंदर रखने में बहुत ही सुंदर दिखता है, तो इसलिए मैंने इसको लिया है। इसका भी रेट डेढ़ सौ का, डेढ़ सौ ही, शायद ढाई सौ है इसका रेट। तो इस तरह से ठीक ही रेट पर मुझे मिल गया। ये रेक्सोना पाम है, ये इस बार नर्सरी में मुझे पहली बार दिखा और इसका फोलिएज देखिए कितना सुंदर है और इसकी स्ट्रक्चर भी एक ही बॉटल टाइप का निकलता है, उसी से पत्ते निकलते हैं, तो ये इसका स्ट्रक्चर के कारण ये बहुत ही खूबसूरत हो जाता है। ये रेक्सोना पाम है और ये देखिए नई पत्तियां भी निकल रही हैं इसकी। ये भी पाउच में लगा हुआ प्लांट मुझे डेढ़ सौ में मिला है। ये भी मुझे सही रेट में मिला है, गमले में इसकी कीमत और ज़्यादा होती। और ये देखिए सॉन्ग ऑफ इंडिया है, इसकी ग्रीन वाली, ग्रीन वेरिएशन वाली वैरायटी है। ये बहुत ही ब्राइट ग्रीन है, लाइट ग्रीन में डीप ग्रीन का कॉम्बिनेशन है, तो बहुत ही खूबसूरत लग रहा था मुझे। तो ये भी पाउच में मुझे डेढ़ सौ का मिला है। ये देखिए ये वाली वैरायटी मुझे कहीं नहीं दिखती है, ये नई वैरायटी मुझे दिखी तो मैंने इसको लिया। और ये फीडिली फिग है, ये नहीं ये तो रबर प्लांट है, वेरीगे-, वेरीगेटेड वाला। ये मुझे पहली बार नर्सरी में दिखा था तो इसको भी मैंने लिया। इसका भी दाम ढाई सौ है। दोस्तों कुछ भी अगर नया आता है तो उसका दाम थोड़ा हाई रहता ही है, धीरे-धीरे उसका रेट कम होता जाता है। तो ये इस बार नर्सरी में मुझे मिला नहीं, तो मैं साउथ से मंगवाने वाली थी इसको, तो ये भी मुझे ढाई सौ का मिला है। रेट मुझे सही ही लगा क्योंकि कहीं भी इसका रेट ज़्यादा ही है, कम नहीं है। बहुत लंबा बड़ा प्लांट नहीं है लेकिन ठीक है। ये जेड प्लांट मेरा है, कई सारे ख़राब हो गए तो इसको मैंने लिया है फिर से। और ये देखिए अल्टरनेंथ्रा है जो कि हेज में लगाया जाता है। ये छोटे-छोटे पौधे घने हो जाते हैं तो बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। और स्वीट पोटैटो वाइन का ये कलर है, डीप कलर, तो ये भी मेरे यहाँ गर्मी में ख़त्म हो गया तो इसको मैंने लिया।
और ये देखिए, एक मैंने लिया रेड कलर का लेंटाना, जो मेरे पास नहीं था, मेरे पास पिंक कलर का और येलो कलर का है। ये लेंटाना मुझे दिख गया तो ये ले लिया। और ये येलो कलर का टिकोमा है, ये भी मेरे पास नहीं था तो ये भी मैंने लिया। और एक मैंने फलों का पौधा लिया है, ये चेरी का प्लांट है तो इसको भी मैंने लिया है। ये शायद दो सौ का दिया है ये, और ये दोनों अस्सी अस्सी का दिया है। तो इस तरह से मेरे प्लांट मैंने ये सब खरीदी है। तो उम्मीद है दोस्तों कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो एक लाइक कर ज़रूर कर देना और कमेंट में ज़रूर लिखना कि कौन सा प्लांट आपको अच्छा लगा और मेरी शॉपिंग कैसी लगी। तो इस दोस्तों इन पौधों के साथ ही मैं अपना वीडियो को बंद कर रही हूँ। तो हैप्पी gardening, खूब gardening कीजिए और अच्छे अच्छे पौधे लगाइए। और thanks for watching. Okay, bye bye my friends.